दोस्तों, चीन ने भारत के खिलाफ चली एक काफ़ी बड़ी चाल, जिससे भारत के काफ़ी लोग हुए बेरोजगार। भारत पर अपना दबदबा बनाने के लिए चीन का ये खतरनाक षड्यंत्र। जानते हैं इस पूरे मामले को इस वीडियो में, तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं टुडे HINDUSTAN NEWS। वेल, आपको पता होगा कि भारत और चाइना के बीच जो कॉम्बैट है, एलएसी की घटना के बाद से काफ़ी ज़्यादा भयावह होती जा रही है, जहां पर भारत चीन को काउंटर करने के लिए बैक टू बैक कई सारे राजनीतिक, कूटनीतिक, व्यापारिक और सैन्य स्तर पर कार्य किया है। वहीं पर अब चीन भी भारत के खिलाफ तरह-तरह के कदम उठाता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें हाल ही में चीन ने भारत के जितने भी इंडियन सेलर्स हैं, इंडियन सीफेरर्स हैं, उन सभी को बैन कर दिया है। जी हाँ, और ये भी काम जो किया है चीन ने वो अनऑफिशियली किया है, ना कि ऑफिशियली। अब आप इस बात को समझने के लिए सीधा सा ये समझ सकते हैं कि दुनिया का सबसे ज़्यादा व्यापार समुद्री इलाकों से होता है। दुनिया का तकरीबन अस्सी फीसदी व्यापार समुद्री इलाकों पर ही डिपेंडेंट होता है। एक देश से दूसरे देश तक सामान को लाने ले जाने का कार्य, ट्रांसपोर्ट यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कार्य समुद्री इलाकों पर डिपेंड करता है और इस सामान को लाने ले जाने का कार्य सी फेरर्स करते हैं। जी हाँ, सी फेरर्स और सेलर्स करते हैं। जिसमें से बात कर ली जाए जैसे कि यूके बेस्ड कोई कंपनी है, प्राइवेट कंपनी, जिसके पास बहुत सारे जहाज़ हैं, पचास साठ कार्गो जहाज़ हैं, उस पर क्या करना है कि सारे सामान को अपलोड करना है और किसी और कंट्री तक उसे ले जाना है। जैसे कि सऊदी अरेबिया से उन्हें Japan तक सामान ले जाने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है उस कंपनी को, और ऐसे में उन्हें सी फेरर्स की ज़रूरत होती है। उसमें सबसे ज़्यादा भारतीय सी फेरर्स होते हैं, इंडियन सी फेरर्स होते हैं, जो कि कहते हैं कि हम आपका ये जो सामान है वो सऊदी अरेबिया से उठाकर हम Japan तक पहुंचा देंगे। और ऐसे में वो समुद्री इलाकों से उस जहाज़ के माध्यम से उस सामान को ले जाते हैं। तो ऐसे में बीच रास्ते में कोई पोर्ट्स यानी कि बंदरगाह पर उन्हें रुकने की आवश्यकता होती है, और जब वो बंदरगाह पर रुकते हैं तो रुकने पर उन्हें आइडेंटिटी चेक करनी होती है, उनकी आइडेंटिटी चेक की जाती है, जिसमें से जैसे कि उन्हें चीन तक, अगर चीन के पोर्ट पर उन्हें रुकना है यानी कि बीच रास्ते में, तो उन्हें क्या होता है कि उस पोर्ट के ऑफिसर्स यानी चीन के पोर्ट के ऑफिसर्स को अपनी आइडेंटिटी रिवील करनी होती है कि हम इंडियन हैं और हम लोग सी फेरर्स हैं जो कि सामान को यहाँ से वहाँ तक ले जाते हैं। लेकिन अब चीन ने यहाँ पर एक नया पैतरा खेल दिया है और बात कर ली जाए चीन ने जितने भी इंडियन आइडेंटिटी वाले सी फेरर्स हैं, जी हाँ, उन सभी को बैन कर दिया है अनऑफिशियली। और कहा जाता है उन कंपनी के कि भाई आप अपने कंपनी में इंडियन सी फेरर्स को बाहर निकालिए और किसी और सी फेरर्स को उसमें हायर कीजिए, किसी और कंट्री के सी फेरर्स को हायर कीजिए, लेकिन इंडियन सी फेरर्स नहीं होने चाहिए। तभी हम अपने चीनी पोर्ट्स का फुल एक्सेस आपको देंगे, जिससे आपको व्यापार करने में सहूलियत होगी और आपको व्यापार भी करने देंगे। यानी सीधे लफ्जों में चीन का ये कहना है कि आप अगर समुद्री इलाकों से व्यापार करते हैं और सामान को लाने ले जाने का कार्य करते हैं तो ऐसे में आपको जितने भी इंडियन सी फेरर्स हैं उनको अपनी कंपनी से बाहर निकालना पड़ेगा और किसी और सी फेरर्स को हायर करना पड़ेगा, चाहे वो अपने देश में कीजिए चाहे किसी और देश के सी फेरर्स को कीजिए, लेकिन इंडियन सी फेरर्स होंगे तो हम अपने पोर्ट्स का आपको फुल एक्सेस नहीं देंगे, ये चीन का कहना है।
वेल, आपको बता दें कि पूरी दुनिया भर में जो व्यापार होता है जिसमें जो सी फेरर्स हैं, जी हाँ, पूरी दुनिया भर के तकरीबन 10% जो सी फेरर्स हैं वो भारत के ही हैं। जी हाँ, और ऐसे में भारत के जो सी फेरर्स हैं वो समुद्री इलाकों से सामान को लाने ले जाने का कार्य करते हैं और वो काफ़ी कम कीमतों में कंपनी के जो सामान हैं वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक ले जाने का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको पूरा कर देते हैं। और इसीलिए भारतीय सी फेरर्स को सबसे ज़्यादा जो कंपनीज़ हैं जो उन्हें हायर करती है, क्योंकि उन्हें काफ़ी कम कीमतों में वो सामान काफ़ी अच्छे ढंग से पहुंचा देते हैं, उनके कॉन्ट्रैक्ट को पूरा कर देते हैं। और इसीलिए उन कंपनी पर दबाव बन रहा है क्योंकि उन्हें भारत से ज़्यादा सस्ती और किफ़ायती और साथ ही साथ सुरक्षित ढंग से उनके सामान को पहुंचाने का काम किसी और सी फेरर्स, किसी और कंट्री के सी फेरर्स नहीं कर पाते हैं। अगर करते भी हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा पैसा वसूलते हैं और इसके कारण वो कंपनीज भारत के ही सी फेरर्स को हायर करते हैं। तो ऐसे में चीन चाहता है कि दुनिया के साथ वो व्यापार करता है और सबके साथ उसका कहीं ना कहीं ट्रेड होता रहता है। तो ऐसे में दुनिया भर में दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है कि किसी तरह से जितने भी भारतीय सी फेरर्स हैं उनको बाहर निकाल दिया जाए, बदले में उसके अपने, जी हाँ, चाइना के सी फेरर्स को हायर किया जाए, जिससे भारतीय सी फेरर्स बेरोजगार भी हो जाएंगे और भारत सरकार पर हम दबाव भी बना पाएंगे। वैसे दोस्तों आपको बता दें कि ये अनऑफिशियली चाइना ने किया है, यानी इस पर सरकार को डायरेक्ट इस पर किसी भी तरह से ये नहीं कहा है कि भाई हम आपके सी फेरर्स को बैन कर रहे हैं, बल्कि उन कंपनीज को टारगेट कर रहा है कि उन कंपनी को डायरेक्ट कहता है कि भाई तुम जो हो सो अगर हमारे साथ हमारे पोर्ट का फुल एक्सेस चाहते हो, हमारे बंदरगाह का फुल एक्सेस चाहते हो, तो तुमको ये करना होगा और भारतीय सी फेरर्स को अपनी कंपनी से बाहर निकालना होगा। वेल दोस्तों, इसको लेकर जो कंप्लेन है वो भारतीय सी फेरर्स की एक काफ़ी बड़ी यूनियन ने विदेश मंत्रालय तक पहुंचा दी है और भारतीय विदेश मंत्रालय इसको लेकर बहुत जल्द एक्शन भी लेगी। और जिसमें आपको बता दें कि वो पूछेगी चाइना से कि भाई हमारे सी फेरर्स को आपने बैन किया है, तो वो तो साफ कहेंगे, क्योंकि उन्होंने अभी तक ऑफिशियली नहीं कहा है, तो सीधे कहेंगे कि ये अनऑफिशियल है और ऐसा हो ही नहीं सकता है। जी हाँ, और इस तरह से वो बात को काटने की कोशिश करेंगे। और यहाँ तक कि आपको बता दें कि ये बात इसको लेकर पूरी तरह से जांच होनी चाहिए, जिसके बाद भारत सरकार भी इस पर एक्शन ले सकती है और अपने पोर्ट्स पर, जी हाँ, अपने पोर्ट्स पर उन पर भी प्रतिबंध लगाना स्टार्ट करेगी और दुनिया भर में चाइना पे भी प्रतिबंध लगाना स्टार्ट करेगी, जिससे चीन की हवा टाइट हो जाएगी। जिसको लेकर काफ़ी बड़ी मीडिया आउटलेट्स ने एक रिपोर्ट भी कवर की है, जो कि आप मेरे स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। वेल दोस्तों, चीन के इस षड्यंत्र को लेकर आपका क्या रिएक्शन है, आप क्या कहना चाहते हैं और इस पर भारत सरकार को क्या एक्शन लेना चाहिए, नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए। साथ ही दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए विजिटर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल के साथ बने रहिए।